नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे एक नए ब्लॉग में फिर से स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहाँ भी होंगे वहाँ सुरक्षित होंगे। अभी शाम का टाइम हो रहा है और मैं यहाँ पर यश को स्वेटर पहना दे रही हूँ और एक स्वेटर वो पहले से पहना हुआ था तो मैं उसको ऊपर से एक जैकेट पहना दे रही हूँ। और हमारे यहाँ तो ठंड बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा ठंड है कि एक स्वेटर से काम ही नहीं चलता है, दो स्वेटर पहनाना ही पड़ता है। तो यहाँ पर मैं भी स्वेटर मोजा सब पहन ली हूँ और उसके बाद में घर को झाड़ू करना था तो मैं यहाँ पे घर को झाड़ू लगा ले रही हूँ। और छत के ऊपर मैंने कपड़े दिए थे सूखने के लिए तो सभी कपड़े सूख गए हैं और उसके बाद मैं सभी कपड़ों को लगे हाथ फोल्ड करके भी रख ले रही हूँ, नहीं तो फिर बाद में ये सब काम करने में बहुत ही ज़्यादा आलस लग जाती है। तो लगे हाथ में सभी कपड़ों को उतारने के बाद फोल्ड करके भी रख लेती हूँ। और हमारे यहाँ जो बर्फ़ वाली बारिश हुई थी उसके चलते ठंड बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है और मकर संक्रांति तक तो हमारे यहाँ मौसम बिल्कुल साफ़ नहीं था। और फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और अगर न्यू व्यूवर्स है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अभी शाम के टाइम में थोड़ा सा भूख लग गया था तो यहाँ पे मैं शाम का छोटा सा नाश्ता बना रही हूँ, आलू चप। मेरे घर में जो भी चीज़ें अवेलेबल होती है कोशिश करती हूँ मैं उन्हीं चीज़ों से कुछ शाम का नाश्ता बना दूँ। तो यहाँ पास मैं आलू चप बनाने की तैयारी कर रही हूँ तो मेरे पास कुछ बादाम थे तो इस ये कच्चे बादाम थे तो मैं इनको थोड़ा सा तेल में फ्राई कर ली हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे आलू का जो मसाला होता है वो तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने मिर्च और प्याज को दे दिया है पकने के लिए। सुनहरा गोल्डन होने तक भून लेने के बाद मैंने यहाँ पे टमाटर को डाल दिया है और टमाटर को पकने के लिए इसको सॉफ्ट होने के लिए मैं नमक डाल दूँगी। और यहाँ पे आलू को मैंने छील के कटोरी से ही मैश कर ले रही हूँ क्योंकि मेरे पास मैशर नहीं है तो मैं इसी तरह से कटोरी से ही मैश कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए नमक डाल दिया है और उसके बाद में इसको अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट को भी डाल दे रही हूँ और उसके बाद इसको भी कच्चापन ख़त्म होने तक पका लेना है। फिर उसके बाद जो मैं डेली मसाले यूज करती हूँ वही मसालों को मैं इसमें डाल दे रही हूँ और उसके बाद में इसको पका लेने के बाद जो आलू मैंने मैश करके रखे हैं उस मैश किए हुए आलू को मैं डाल दूँगी और उसके बाद में आलू चप बनाने के लिए जो आलू का जो मसाला है वो मेरा बनकर रेडी हो जाएगा।
अब मैं यहाँ पे बेसन का घोल भी तैयार कर ले रही हूँ। तो बेसन का घोल बनाने से पहले मैं यहाँ पे एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी एक चम्मच और थोड़े से लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पे डाल ले रही हूँ। और इसके बाद इसको मिला लेने के बाद इसका घोल मैं तैयार करूँगी। तो घोल मैं ना तो ज़्यादा गाढ़ा बनाऊँगी ना ही ज़्यादा पतला। तो इसी तरह से हाथों से मिलाते हुए अच्छे से बिल्कुल एक भी गुठलियाँ नहीं रहने देना है बेसन का। और उसके बाद में अच्छे से हाथों से मिलाते हुए मैं पूरे बेसन को अच्छे से मिलाकर घोल तैयार कर ले रही हूँ। यहाँ पर आलू का जो मसाला मैंने रेडी किया है उसको मैं टिक्की का शेप में दे दी हूँ और उसके बाद में उसको बेसन में डिप करके चम्मच की सहायता से सबको तेल में फ्राई कर ले रही हूँ। तो इसी तरह से मैं सभी आलू चप को बना के रेडी कर लूँगी और उसके बाद में सभी कोई को खाने के लिए दे दूँगी। आशा करती हूँ कि आज का ब्लॉग आप सभी को पसंद आया हो और अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।